जो लास्ट टाइम पार्ट बनाया था उसको असेंबल करेंगे। जैसे कि आपको ड्राइंग में दिखाया जा रहा है इसी तरीके की ड्राइंग करेंगे, लेकिन लास्ट टाइम का जो पार्ट है उसको हम लोग यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे। सबसे पहले जाएंगे स्टार्ट मेन्यू में, मैकेनिकल डिज़ाइन में और असेंबल डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरीके का डैशबोर्ड आपको दिखाई दे रहा होगा। अगर आपको लास्ट टाइम जैसे मैंने बताया था कि आपको ये सारे टूल्स जैसे कि मूव टूल्स, कंस्ट्रेंट्स टूल और मूव टूल ये नीडेड होगा। अगर ये टूल्स आपको नहीं दिखाई दे रहे होंगे आपको, तो आप यहाँ से भी ये टूल्स ऐसे ला सकते हो, जैसे कि मेरे पास है। और दूसरा है यहाँ अपडेट टूल्स। ये तीन टूल्स इसमें होने ज़रूरी है जब आप असेंबली कर रहे हो। तो बनाए हुए पार्ट्स हम लोग यहाँ लाएंगे तो उसके लिए हमें सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना होगा। अब इस टूल का नाम है एग्जिस्टिंग कंपोनेंट्स। अब इसमें क्लिक करते ही आपको यहाँ पे प्रोडक्ट पे क्लिक करना होगा और उसके बाद आप रिलेटेड फोल्डर में जहाँ आपने जो पार्ट रखा है उसमें आपको जाना है। जैसे कि मैं यहाँ पे पार्ट फर्स्ट ओपन कर देता हूँ, ये पार्ट आ जाएगा। अब इस पार्ट को हमें करना ये है कि थोड़ा सा अगर मूव करना है तो यहाँ मूव पे क्लिक करते हुए अगर एक्स एक्सेस में हमें इसको मूव करना है तो मूव भी कर सकते हैं, एंड देन ओके कर सकते हैं। अब देखिए ये मूवेबल पार्ट है, लेकिन फ्यूचर में ये पार्ट मूव ना हो और एक जगह पे फिक्स रहे, इसके लिए इस पार्ट को सिलेक्ट करते हुए हमें इस टूल पे जाना है जो कि हाईलाइटेड है। अब इस टूल का नाम है फिक्स कंपोनेंट। अब इसके ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पे देखो, अब देखो इस तरीके का सिंबल आएगा, इसका मतलब ये पार्ट आपका फिक्स हो चुका है। अब देखिए नेक्स्ट हमें फिर से एग्जिस्टिंग कंपोनेंट नाम के टूल के ऊपर क्लिक करना होगा और फिर हमें यहाँ पे सेकंड पार्ट यहाँ पे ओपन करना होगा जो कि यहाँ दिखाई दे रहा होगा। अब इस पार्ट को भी आप मूव कर सकते हो यहाँ से, जहाँ आपको मूव करना है रोटेट कर सकते हो। ये सारे टूल आप यूज करके देखिए, आपको मिल जाएंगे कि किस तरीके के ये टूल्स आप मूव कर सकते हो। तो चलिए हम लोग तो इसको ओके कर देंगे। आफ्टर दैट हमें एक नया टूल इसमें यूज करना है जिसका नाम है ऑफसेट कंस्ट्रेंट। इस टूल को जैसे आप क्लिक करोगे तो इसका यूज ये होगा, इस फेस के ऊपर हमें ये फेस अटैच करना है। तो उसके लिए हमें जैसे यहाँ जीरो ऑफसेट देना है और ओके कर देना है और कीबोर्ड पे कंट्रोल यू नहीं तो यहाँ अपडेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखो अपडेट हो जाएगा। आप चाहे तो ये इसके डायमेंशन को फिर से हम लोग यहाँ से डिलीट कर सकते हैं और आगे का प्रोसेस भी कर सकते हैं। अभी इस फेस को हमें ये नीचे वाला फेस लगाना है तो उसके लिए करना क्या होगा, हमें जाना है उसी टूल पे और ये फेस यहाँ पे रख देना है। ये फेस सिलेक्ट करना है और उसके बाद डाउन साइड का पार्ट का सेकंड पार्ट का जो फेस है वो सिलेक्ट कर देना है। और यहाँ पे देखो माइनस में फेस जा रहा है देखो इसका, तो हमें उसको जीरो फेस में लेके ओके कर देना है। और जैसे अपडेट या कीबोर्ड पे कंट्रोल यू दबाओगे तो ये अपडेट हो जाएगा और ये उसके ऊपर वाले फेस के ऊपर आ जाएगा। लेकिन जैसे कि आपको ड्राइंग में यहाँ दिखाया गया है कि अब ये फेस यहाँ पे लगने वाला है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हम जाएंगे यहाँ पे ऑफसेट कंस्ट्रेंट पे जाते हुए हमें फर्स्ट फेस और सेकंड फेस लेना है और अपडेट कर देना है जीरो से। ऑफसेट लेना है जीरो और इसको अपडेट कर देना है, तो ये अपडेट हो गया। अब देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा रोटेट कर देता हूँ। अब यहाँ पे भी हमें इसका ऑफसेट देना है। ऑफसेट कंस्ट्रेंट पे मैं फिर से क्लिक कर देता हूँ, first face and second face. इसका जो डिस्टेंस, ऑफसेट डिस्टेंस है ये बता रहा है 3.74, लेकिन हमें तो ज़ीरो ही लेना है और कीबोर्ड पे कंट्रोल यू कर देना है, तो ये अपडेट हो जाएगा। देखो इस जगह पे। लेकिन अगर इसकी ही कॉपी हम लोग यहाँ ले सकते हैं क्या? नहीं, हम लोग जो पार्ट बनाए हैं उसको फिर से इंपोर्ट करेंगे और उसके लिए एग्जिस्टिंग कंपोनेंट नाम के टूल के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम लोग जो सेकंड वाला पार्ट है उसको फिर से ओपन कर देंगे। अब इस पार्ट को उसी तरीके से इसके ऊपर लगाना है, तो चलिए मैं स्पीडली यहाँ पे वो पार्ट लगा देता हूँ। Click here, first and second and then zero and then update. Okay, once again इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। अब देखिए फिर से हम लोग यहाँ पे इसको फिक्स कर देंगे, zero and then control U. अब देखिए ये पार्ट आ चुका है हमारा यहाँ पे। फिर हम लोग इसका ऑफसेट फटाफट ले लेंगे, दो फेस को ज़ीरो कर देंगे तो ये अपडेट हो जाएगा। फिर से ये फेस और ये फेस एक जगह पे लेना है, यानी कि हमें ज़ीरो ऑफसेट से यहाँ अपडेट कर देना है। तो देखो यहाँ पे ये आ जाएगा। तो इस तरीके का आपका ये फर्स्ट असेंबल हो चुका है। तो इसी तरीके से हम लोग असेंबल यहाँ आगे सीखते चले जाएंगे डिफरेंट पार्ट में, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे के लेक्चर में, जो कि थोड़ा एडवांस पार्ट हम लोग डिजाइन करेंगे और उसकी असेंबल करेंगे।